क्या चाहते हो मैं तुम्हारे लिए क्या करूं? उसने उत्तर दिया, प्रभु, मैं फिर देख सकूं। यीशु ने उससे कहा, जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय 18 पद संख्याएं 41 और 42। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज का सुसमाचार में हम देखते हैं किस प्रकार यरीको में रहने वाला अंधा प्रभु को पहचानता है और दूर से चिल्ला के बोलता है, दाऊद के पुत्र मुझ पर दया कीजिए, दाऊद के पुत्र मुझ पर दया कीजिए। प्रिय भाई तथा बहनों, ये एक जन्मांध अंधा था, जन्म से अंधा था, देख नहीं सकता था, लेकिन उन्होंने महसूस किया प्रभु उस रास्ते से जा रहे थे, शायद किसी से सुना होगा या अपने आप विश्वास के गहराई से प्रभु उस रास्ते में आने वाले करके उन्होंने महसूस किया। इसलिए वो पूछते हैं, प्रभु मुझ पर दया कीजिए। और प्रभु वहां रुकते हैं, रुककर उनसे पूछते हैं, क्या चाहते हो तुम, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं, मुझसे क्या चाहते हो? वह कहते हैं, फिर मैं देख सकूं। प्रभु इतना ही कहते हैं, जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें चंगा किया, उद्धार किया है। प्रिय भाई तथा बहनों, शायद ये शारीरिक अंधा नहीं था होगा, शायद हो सकता है ये एक आध्यात्मिक अंधा, पापों से अंधा हुआ था, लोगों के ओर गलत शायद उनके रिश्ते तो होंगे, गलत विचारते होंगे, गलत कार्य करते तो होंगे, इसलिए वो अंधा हो गया था। कहीं भी वो सही सच्चाई, सही रास्ता नहीं पा रहा था। प्रिय भाई तथा बहनों, आज के दोनों पाठों में हम गहरा चिंतन करें। पहले पाठ यदि हम देखें, वहां कहा गया है शरीर से ज्यादा ईश्वर पर विश्वास करने की बात। हमें शरीर से ज्यादा ईश्वर पर विश्वास करना चाहिए और वही बात प्रभु भी समझाते हैं, विश्वास। जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है। मेरा विश्वास क्या मुझे उद्धार कर सकता है? यानी विश्वास यानी यहाँ में प्रभु में तसल्ली पाना, प्रभु में शांति पाना, प्रभु को अनुभव करना, प्रभु के साथ जीवन बिताना, ये सब विश्वास के अलग-अलग कार्य हैं। मेरा विश्वास प्रभु में कहाँ तक है? क्या मैं सचमुच प्रभु में विश्वास कर पाता हूँ?
उस अंधे के समान जब हम भी पापों के कारण अंधे हो गए, प्रभु के पास आने के लिए कोशिश करते हैं। साल में कितने बार पाप स्वीकार हम करते हैं? पाप स्वीकार करने के बाद कितने बार हमारे जीवन में बदलाव आता है? ये आज के दिन हमें पूछना है। तभी प्रभु कह सकते हैं, जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है। आमीन।